Welcome to my channel आज क्या बनेगा। आज क्या बनेगा में आज हम लाए हैं औषधि वाली रेसिपी। इस रेसिपी में हमने एक चूर्ण बनाया है। ये जो चूर्ण है ये पेट के लिए बहुत ही अच्छा है। आप इसको हर बार खाना खाने से पहले दो छोटे चम्मच चूर्ण लेंगे तो ये आपके डाइजेशन को इम्प्रूव करता है। इसके लिए यहाँ पर मैंने ली हुई है देसी मिश्री, 50 ग्राम धनिया, 50 ग्राम सौंफ, 25 ग्राम पुदीना के सूखे पत्ते, 25 ग्राम अजवाइन और फिर 50 ग्राम ज़ीरा। जीरा और ये सब चीज़ें हम अलग-अलग से पीसेंगे। इन सबको पीसने में अलग-अलग टाइम लगता है, इसलिए मैं इन्हें अलग-अलग पीस करके मिक्स करूँगी जिससे कि चूर्ण जो है वो बहुत अच्छा बने। ये हमने सबको पीस करके रख लिया है। जीरा और अजवाइन, यहाँ पर ये पतला वाला जो है ग्रीन कलर का, ये हमारा पुदीना powder है और मिश्री को भी पीस लिया है, बिल्कुल साफ़ सुथरी वाइट कलर की मिश्री का powder बन गया है। मिश्री का वज़न 125 ग्राम है। ये सारी चीज़ें मिलाकर टोटल 250 ग्राम हो जाती हैं, जिसमें हम आध पाव यानी 125 ग्राम मिश्री का powder मिला देंगे। तो एक बड़े बर्तन में पहले मिश्री का powder डाल रहे हैं और फिर एक एक करके सारे पाउडर्स मिला रहे हैं। ये हमारा आ गया है जीरा powder, ये है सौंफ का powder 50 ग्राम था, 25 ग्राम अजवाइन का powder, 25 ग्राम पुदीना powder और 50 ग्राम धनिया powder. ये सारे powder हमारे आ गए हैं। बीच में हमने मिश्री का powder दिखाने के लिए, समझाने के लिए रखा है। सबसे पहले मिश्री का powder डाला है। इसे हम बहुत ही अच्छे से हाथों से मिलाएंगे। या तो आप इसको हाथ से मिला लीजिए या फिर चम्मच की मदद से लगातार चलाते हुए इसे मिला लीजिए। मिश्री के अंदर जो दाने थोड़े बहुत आ रहे हैं, वैसे तो ये पूरे अच्छे से पिसा हुआ है, लेकिन पीसते समय जो गर्मी आ जाती है उसकी वजह से ये पसीज करके ऐसे इकट्ठा हो जाता है। तो आप इसको अच्छे से मिक्स कीजिए जब तक ये सारा मसाला एक दूसरे के साथ मिक्स होकर एक कलर ना ले ले। इसको आप एयर टाइट जार में भर करके रखिए, एक महीने तक आराम से इस्तेमाल कर सकते हैं। हर बार खाना खाने से पहले एक टीस्पून कम से कम आप इसको ले करके मुंह में रख के चबाइए, ऊपर से थोड़ा सा पानी पी लीजिए। इसका इस्तेमाल एक महीने तक लगातार कर लेने पर आपका पेट बहुत ही अच्छे से फंक्शन करने लगता है, पूरी तरह से डाइजेस्टिव जूसेस सिक्रीट करने लगता है।
अगर आपको आपकी जठराग्नि कमज़ोर है, खाना अच्छे से पचता नहीं है या हैवी फूड खाते हैं तो ब्लोटिंग होती है, एसिडिटी ज़्यादा है या फिर पेट में दर्द होता है या मोशन सही नहीं है, ये सारी जो प्रॉब्लम्स हमारे पेट से रिलेटेड हैं, डाइजेशन से रिलेटेड हैं, वो सभी इससे सही हो जाएंगी। ये चूर्ण बहुत ही बढ़िया है, टेस्ट भी बहुत अच्छा है। अगर आप मिश्री इसको अंदर पहले से न मिला करके रखें तो ये लंबे समय तक रखा जा सकता है, लेकिन मिश्री मिलाने के बाद भी हर बार सूखे चम्मच से अगर निकालेंगे तो ये ख़राब नहीं होता है। छोटे बच्चे भी अच्छे से इसको खाते हैं। आप ट्राई कर सकते हैं छोटे बच्चों को खिलाने के लिए, आप उन्हें टेस्ट करने के लिए दीजिए, वो आराम से खाएंगे। उनके लिए भी ये उतना ही हेल्पफुल है जितना बड़ों के लिए है, बस क्वांटिटी थोड़ी कम कर दीजिएगा क्योंकि ये मीठा है तो ये अच्छा लग जाता है बच्चों को भी। इस तरीके के जार में ढक कर के रखिए। आप अपने डाइनिंग टेबल पर इसको ज़रूर रखिए। खाना सर्व करने से जस्ट पहले आप इसको दो चम्मच चबा करके पानी पी के थोड़ी देर रुकिए और फिर खाना सर्व करने के टाइम तक ये अपना काम कर देगा। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक करके ज़रूर शेयर कीजिएगा, खासकर उन लोगों के लिए ये रेसिपी है जो परेशान रहते हैं अपने पेट से।